Welcome, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Charbhuja Emitra पर। आज के वीडियो में आपके साथ में एक वैकेंसी शेयर कर रहा हूं जो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसका नोटिफिकेशन देखेंगे, उसके बाद उसका फॉर्म कैसे भरना है, कैसे उसके लिए अप्लाई करना है वो भी हम देखेंगे। तो आज की हमारी जो वैकेंसी वो आपकी इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ICF की जो वैकेंसी है वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके जो फॉर्म है ऑनलाइन भरने वो इकतीस पाँच दो हज़ार तेईस से शुरू हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो अगर आप देखें तो तीस छः दो हज़ार तेईस तक रखी गई है। इसमें आपको दो कैटेगरी मिल जाएगी, एक फ्रेशर की और एक एक्स I T I की। तो इसमें 530 पद एक्स I T I के हैं और फ्रेशर में अगर आप देखें तो दो सौ बावन पद हैं। इसमें हम और भी डिटेल अगर हम देखें तो वो मैं आपके साथ में शेयर करूँ तो इसमें जो एज लिमिट है वो अगर आप देखें तो 15 से 24 साल की रखी गई है। इसके अलावा एक्स I T I में आपको क्या चाहिए वो यहाँ पर दिखाया गया है कि फिटर और इलेक्ट्रिशियन मैकेनिक के लिए क्या चाहिए, तो स्टैंडर्ड टेंथ पास होना चाहिए, पचास परसेंट मिनिमम होने ज़रूरी है। उसके बाद एन सी वी टी का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो वो होना चाहिए इलेक्ट्रिशियन का। और अगर आप एस सी वी टी का भी अगर आप स्टेट का भी है एक साल से ऊपर का तो वो भी आपके पास होना चाहिए, तो वो भी आप चला सकते हैं। कारपेंटर में भी आप अपनी जो क्वालिफिकेशन है वो चेक कर सकते हैं। फ्रेशर में अगर हम बात करें सबसे मेन चीज़ तो फिटर एंड इलेक्ट्रिशियन और मैकेनिस्ट में अगर आप देखें तो दसवीं पास होना चाहिए, पचास परसेंट से ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए और साइंस और मैथ्स उसके ट्वेल्थ में होनी ज़रूरी है इलेक्ट्रिशियन, मैकेनिस्ट और फिटर के लिए। अगर आप कारपेंटर और पेंटर की अगर आप चूज़ करते हैं तो उसमें अगर आप देखें तो आपको पचास परसेंट के साथ टेंथ पास और ट्वेल्थ पास भी आपका चलेगा। यहाँ पर वेल्डर के लिए अगर आप देखें तो आपका जो आपका टेंथ पास है और उसके साथ ट्वेल्थ पास होना और इसके इक्विवेलेंट जो भी चलेगा वो भी आपका चलेगा। तो एमएलटी और रेडियोलॉजी में थोड़ी सी अगर आप देखें तो आपको थोड़ा सा अलग होगा। यहाँ पर आपको ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है और उसके साथ में आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी होनी सबसे अनिवार्य, तभी आप इनके लिए फॉर्म भर सकते हैं। बाकी आपको इसे online form में नो करना होगा। सैलरी की अगर हम बात करें, स्टार्टिंग सैलरी फ्रेशर जो टेंथ पास है उनको छः हज़ार रुपये, ट्वेल्थ पास है उन्हें सात हज़ार रुपये, एक्स I T I है उन्हें सात हज़ार रुपये, नेशनल और स्टेट सर्टिफिकेट होल्डर है तो उनके लिए ये रहेगा। इसके अलावा एक प्रोसेसिंग फ़ीस है जो सौ रुपये आपको लगने वाली है। एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी और वुमेन के लिए ये फ़ीस रिलैक्सेशन दी गई है, इसमें आपको फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फॉर्म कैसे भरना है वो देखते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर सपोर्ट करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आपको इस साइट पर आ जाना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना नाम भरना है, उसके बाद आपको फादर्स नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है। यहाँ पर आपको अपना फादर्स नेम फिलअप करने के बाद इंडियन ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड आएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन अगर आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉय है जो रेल में है तो यस करना है, बाकी आपको नो करना है। उसके बाद में चेन्नई में नो करना है और उसके बाद में आपको डेट ऑफ बर्थ अगर आप देखें तो आपको अपनी फिलअप कर देनी। तो आपको एज का कंप्लीट ध्यान रखना है, जो भी आपने नोटिफिकेशन में देखा है उसके अंदर में ही आपकी एज होनी अनिवार्य है। उसके बाद में आप देखें अगर आप फिजिकली हैंडीकेप है तो यस करना, बाकी नो करना। उसके बाद में आपको अपना आधार नंबर लिखना है।
आपको मेल फीमेल आपका सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में दो मार्क्स लगाने हैं, जो भी आपके जैसे कि आपके हाथ पे कुछ निशान है वो लिखना है। उसके बाद में आपको पिन कोड जैसे आप डालेंगे, आपका जो आधा एड्रेस है डिस्ट्रिक्ट वो सब कुछ आपका सेलेक्ट हो गया, ऑटोमेटिकली आ जाएगा। उसके बाद में आप देखें जैसे आप ये भरेंगे उसके बाद में आपको अपना जो एड्रेस है वो आधार कार्ड से देख के लगा देना है। उसके बाद मोबाइल नंबर लगाना है, ईमेल आईडी लगानी है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अगर आपने नो किया है फिजिकली तो आपको कुछ भरने की ज़रूरत नहीं है, अन्यथा आपको बाकी डिटेल देनी होती है। यहाँ पर आपको टेंथ और ट्वेल्थ की आपको सबसे पहले कहाँ कौन से बोर्ड से पास किए वो लिखना है। उसके बाद में उसका मार्कशीट नंबर लिखना है, कौन से साल में पास किए वो लिखना है, आपको कितने मार्क्स मिले हैं वो आपको यहाँ पर चयन कर लेना है। सबसे पहले आपको मैक्सिमम कितने थे, 500 में से कितने मिले वो आपको चयन कर लेना है। ट्वेल्थ का भी आपको इसी प्रकार से चयन कर लेना है। तो ये दोनों आपको यहाँ पर लगा देना और ऑटोमेटिकली परसेंटेज आ जाएंगे। यहाँ पर आपको यस नो ध्यान से करना है। अगर आपकी बायोलॉजी और साइंस का जो भी है उस वो है तो ही आप इसके लिए यस करें, अन्यथा नो करें। उसके बाद में आपको जितने भी आप ये देख रहे हैं तो सब कुछ करके एक एक करके आप अपनी जो भी प्रेफरेंस है जॉब के लिए जिसके लिए आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। ओटीपी अगर आप देखें तो जैसे आप जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपको ओटीपी यहीं पर लिखा हुआ मिल जाएगा। आपको वो ओटीपी दर्ज करना है और नेक्स्ट करना है। उसके बाद में आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपके मोबाइल पर सेंड कर दिया जाएगा। इसमें स्टार्टिंग में हमने फ़ोटो भी अपलोड की थी तो वो मैं आपको बताया नहीं है शायद, पर आपको स्टार्टिंग में एक फ़ोटो भी अपलोड करनी है। क्लिक here to upload पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो इमेज है वो अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आपको अपना जो ओटीपी है यहाँ पर हमें वापस से बताया गया फ़ोटो हमने अपलोड नहीं की, हम हमारा जो फ़ोटो है वो अपलोड कर देते हैं। तो ये रह गया था, तो आपको वापस नेक्स्ट नेक्स्ट करके इस पर आ जाना और बाकी की जो भी डिटेल है वो आपको सही से भर देनी। थोड़ी सी हमारी डिटेल में कुछ मिस्टेक हो रही है, आपको किसी प्रकार की कोई मिस्टेक नहीं करनी है, भरनी आपको नॉर्मली आधार में देखकर सारी डिटेल्स है तो वो हम सब वापस से इसमें फिलअप कर देते हैं। तो एक बार मैं इसे पुश करता हूँ और हमारा फिलअप होने के बाद अगर आप देखें तो हमारा ओटीपी आ चुके हैं। उसके बाद में ये नीचे लिखे हुए जो ओटीपी आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं वही आपको इसमें वापस फिलअप कर देना है और उसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपको आपके रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल पर प्राप्त हो जाएंगे। उन रजिस्ट्रेशन नंबर से आपको अपना जो पेमेंट है वो करना होता है। तो जैसे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो उसके बाद में आप एसबीआई के इस पोर्टल पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देखें तो आपको अपने जो रजिस्ट्रेशन नंबर मोबाइल पर मिले हैं उसे करके आपको पेमेंट प्रोसेस कर देना है। आगे का जो प्रोसेस है वो मैं आपको इनकी पीडीएफ के माध्यम से बताने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर आपको अपना जो भी रजिस्ट्रेशन का नंबर है वो यहाँ पर आपको मोबाइल पर जो प्राप्त हुआ है वो आपको फिलअप कर देना है। जैसे आप इसमें फिलअप करेंगे आपके सामने आगे का ऑप्शन आ जाएगा। आपको डेट ऑफ बर्थ नॉर्मल जो जानकारी है वो आपको फिलअप करके आपका जो पेमेंट है वो आपको अप्रूव कर लेना और आपको इसका जो पेमेंट है सौ रुपये वो आपको कर लेना है। इसमें अगर आप देखें तो कुछ कैटेगरीज है जिसमें फ्री है, एस टी, हो गया, E W S S C हो गया। और जो वुमेन है उसमें अगर आप देखें तो वो कैटेगरी फ्री है, उसमें कोई भी पेमेंट देने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही आपका पेमेंट हो जाए तो आपको उसके बाद अपना जो फॉर्म है वो आपको निकाल लेना है। तो पेमेंट होने के बाद आपको पुनः आपकी जो होम स्क्रीन है, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पर आपको वापस से आना है और उसमें अगर आप देखें तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ये आपका जो भी पेमेंट है वो कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर आना है, click here to print acknowledgement. यहाँ पर आपको अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है और वैलिडेट और प्रोसेस टू प्रिंट पर क्लिक करना है और आपका जो फॉर्म है वो प्रिंट हो जाएगा और आपका कंप्लीट काम हो जाएगा।